और बढ़ते हैं आगे, छह अक्टूबर से gwalior में भारत और बांग्लादेश के बीच टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा। वहीं अब इस मैच का विरोध होना शुरू हो गया है। दस से ज्यादा हिंदूवादी संगठनों ने मैच के खिलाफ विरोध प्रदर्शन का ऐलान कर दिया है। बांग्लादेश cricket टीम के विरोध में कार्यकर्ता सड़कों पर उतर आए हैं। Hindu महासभा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष के नेतृत्व में कार्यकर्ताओं ने रैली निकाली, लेकिन स्टेडियम पहुंचने से पहले ही पुलिस ने कार्यकर्ताओं को महाराज बाड़े पर रोक लिया। पुलिस ने आंदोलनकारियों को हिरासत में ले लिया। वहीं प्रदर्शन को देखते हुए स्टेडियम के आसपास सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। चप्पे चप्पे पर सुरक्षा बलों को तैनात किया गया है। इसके साथ ही कलेक्टर रुचिका चौहान ने सोशल मीडिया पर भी भड़काऊ पोस्ट करने पर कार्रवाई के आदेश दिए हैं और इलाके में धारा एक सौ तिरसठ लागू करने के आदेश भी जारी किए गए, जिसके बाद किसी भी तरह के धरना प्रदर्शन पर रोक लगा दी गई है।
Hindu महासभा के द्वारा जो अभी छह अक्टूबर को मैच होने वाला है इंडिया बांग्लादेश का, उसके विरोध में एक रैली निकाली गई थी। जो पूरा जो क्रिया घटनाक्रम हुआ, ये बिना अनुमति के रैली निकाली गई थी। इस पर इनको अभी पुलिस ने अपनी हिरासत में लिया है और इनके विरुद्ध प्रतिबंधात्मक धाराओं में कार्रवाई भी की जा रही है।
तो भारत बांग्लादेश के बीच टी ट्वेंटी मैच यहां पर होना था, लेकिन बांग्लादेश में बीते दिनों जिस तरह के हालात देखने को मिले, हिंदुओं पर जिस तरह से हमले हुए, उसके बाद अब भारत में इस मैच को खास तौर पर gwalior में ना कराने की अब ये मांग की जा रही है और इसी को लेकर कई हिंदू संगठन ऐसे हैं जो कि लामबंद हो गए हैं। दरअसल ये टी ट्वेंटी मैच gwalior में ही आयोजित होना था और छह अक्टूबर से ये मैच शुरू होना था, लेकिन अब हिंदूवादी संगठनों ने इसे लेकर मोर्चा खोल दिया है। विरोध प्रदर्शन तेज हो गया है। तो हिंदूवादी संगठनों ने विरोध जताया, जिसके बाद कलेक्टर भी एक्शन में आई हैं। और ज्यादा जानकारी लेंगे gwalior से करतार, हमारे संवाददाता इस वक्त सीधे जुड़ गए हैं। करतार, किस तरह से विरोध जताया जा रहा है और अभी क्या रुख है, अनुमान क्या लगाया जा रहा है, क्योंकि आज तीन तारीख हो गई है, ज्यादा दिन नहीं है छह अक्टूबर को, बताइएगा।
देखिए, कल भारत और बांग्लादेश की टीम gwalior पहुंच गई। आज प्रैक्टिस होनी है, छह अक्टूबर को मैच होना है, जिसको लेकर कल हिंदूवादी संगठनों द्वारा विरोध प्रदर्शन के साथ में रैली निकाली गई। आधा आधे दिन तक gwalior बंद का आह्वान किया गया था। रैली निकाल रहे थे, उसी दौरान पुलिस और प्रशासन की टीम वहां पहुंचती है, क्योंकि उन्होंने परमिशन नहीं ली थी। तमाम जो वाहन थे उनको जब्त किया। कल करीबन पचास हिंदूवादी संगठन के जो नेता थे उनको अरेस्ट किया। एक सौ तिरसठ की कार्रवाई कलेक्टर gwalior रुचिका चौहान द्वारा वहां की गई है। प्रतिबंधात्मक कार्रवाई की गई है कि किसी भी तरीके से इस तरीके से कोई उपद्रव या कोई प्रदर्शन किया जाएगा उसको सख्त से सख्ती से निपटा जाएगा। क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय मैच है, चौदह वर्ष बाद gwalior में मैच होना है। प्रशासन और पुलिस नहीं चाहता किसी प्रकार की कोई चूक हो या कहीं भी कोई किसी प्रकार का उपद्रव हो। हिंदूवादी संगठन को प्रतिबंधित करने के बाद में कल गिरफ्तारी हुई है। उसके बाद में लगातार हर उस एंगल पर पुलिस निगाहें बनाए हुए है कि कहीं भी किसी प्रकार की स्थितियां ना बने। आज ठीक एक बजे मैच की प्रैक्टिस है वो शंकरपुर स्टेडियम में की जाएगी। उसके बाद में छह तारीख को मैच होना है। तमाम जो बाहर से अधिकारी है और लोग हैं, उनका आने का सिलसिला है वो शुरू हो गया है। टीम दोनों ही टीमों को gwalior में, एक टीम जो बांग्लादेश टीम है उसको होटल रेडिसन में ठहराया गया है और इंडिया की टीम है उसको उषा किरण पैलेस में ठहराया गया।
हम्म
बकाया वहां पर चाक चौबंद व्यवस्था है वो की गई है। थ्री लेयर प्रोटेक्शन दिया जा रहा है। पुलिस की हर चौराहे हर स्थान पर निगाहें बनी हुई है, किसी भी एंगल से निपटने के लिए पुलिस तैयार है। जी
निश्चित रूप से, लेकिन एक्शन लिया गया है करतार, और इसी के साथ कलेक्टर ने भी कुछ आदेश वहां के लिए जारी किए हैं। वो आदेश क्या है ये भी समझाइएगा, और मैच को लेकर अभी क्या टाल मटोल की स्थिति चल रही है ये भी बता दीजिए।
देखिए, पुलिस और प्रशासन शासन चाहता है कि किसी भी स्थिति में मैच को लेकर कोई स्थितियां क्रिएट ना हो, बिल्कुल भी मैच होगा, इस बात को लेकर बिल्कुल बिल्कुल सख्ती के साथ प्रशासन द्वारा कहा गया है। क्योंकि जो हिंदूवादी संगठनों द्वारा जो विरोध किया जा रहा है उसको लेकर एक सौ तिरसठ की कार्रवाई की गई है और कहा गया है कि अगर किसी प्रकार से आप लोगों के द्वारा अगर कोई भी उपद्रव किया जाएगा उस पर।
ठीक है, बिल्कुल, और क्योंकि प्रतिबंध लगाया है अब कलेक्टर ने भी अपनी ओर से प्रतिबंधात्मक आदेश जारी किए हैं। अब देखना होगा आगे क्या रुख अख्तियार करते हैं ये लोग। बहुत शुक्रिया आपका।